अब अब आज मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से हम शॉट्कट वीडियो एडिटर अपने लैपकॉक में विंडो 11 में किस तरह से इंस्टॉल कर सकते हैं चलिए हम देखते हैं कैसी इंस्टॉल करते हैं इसको चलते हैं हम घूवल क्रें त्टाइब करते हैं शॉटकट को और यहां पर आप देखने पहले साइट व्रॉरेड यहां पर देख स разм色म प्लरे इससे चौना में जिनार करेंगे और हम स्टाइबarin में टूरकर किसे सब्राइब कर सका है छान पूररा कर यह थो क्या समय के टूरस क्या मकी साइल खूल करें तो टोरिए उन्सांस सब्सक्मान इस शोल पूरा किलते थैं कि यहां हम देख रहे हैं हमारी इंस्टॉल होने ही वाली है और जैसे यह पूरे इंस्टॉल हो जाएगी हम इसे डिबल क्लिक करके ओपन कर लेंगे अधियों कि हमारी इसे में यस करती हूं इसके बार में पास राज चुकी है इसके लिसे में फिकरती हूं और इसे ृटकट भी हम इहां पर क्रेयेट करें एंप्रेट्थ डेस्टोप शौटकट ले लेते हैं इन्स्टॉल कर लेते आ हम इसको तो यह हमारे shortcut नहां पर setup install हो रहा है। इसके बाद हम इस shortcut video editor को use कर सकते हैं। यह हमारे window 11 में install हो रहा है। तो यह बहुत ही easy method है जिसे हम shortcut video editor को install कर सकते हैं। यहां पर हमारा installer complete हो चुका है। इसे मा close कर देती है। और हम इसका icon देखते हैं। तो हम देखते हैं यहां पर desktop में यहां पर मैं करते हूं shortcut यह मेरा आचुका है। यह बहुत क्लिक करते हैं। और यह मेरा shortcut की open हो रहा है। shortcut video editor open होते ही। यहां पर यह कुछ thumbnails की updates हैं यहां पर यह मांग रहा है। install कर देगा। I hope आपका भी इसी तरह से time लगाएगा और आपका install हो जाएगा। आप इसे बहुत easily use कर सकते हैं window 11 के लिए। देखे मेरा आचुका है यहां पर और यहां से अब मैं इसे use कर सकते हैं अपने video editing के लिए।